राजसान सहीर शेखावटी में मोलसून की अच्छी बारे श्रबी की आगामी फसलों के लिए अम्रित का काम कर रही है बरसोबाद भूमी की नमी बढ़ने से जिले में इस बार बरानी खेती में अंकूरन फटेगा सब कुछ छीक रहा तो मोसम ने साथ दिया तो राजस्तान के सिकर जिले में खेती का रखबा बढ़ने से इस बार सरसो चना की फसल किसानों की जेबों में करोडों रुपए डालेगी उधर दिपावली से पहले ही मोसम अनकूल होने से कई किसानों ने रभी की फसलों की बुआई भी शुरू कर दी है किसानों का मानना है कि अच्छी बारिश के चलते इस बार पाले की संभावना भी कम रहेगी क्रिशीवी ग्यानिकों की मानने तो इस बार नमी ज्यादा होने के कारण रोग कीट का प्रकॉप भी अन्या सालों की तुल्ना में काम रहेगा अकेले सिकर जिले में करीब एक लाग हेक्चर में बरानी खेती का अनुमान लगाया जा रहा है बुआई का शेतर बढ़ने से सरसो चना के उत्पादन में करीब 15 फीसद बढ़ोतरी के आसार हैं सिकर जिले में गेहू 85,000, जोत 32,000, चना 60 और 664 वही तारा मीरा 20,000 वे चारा वे सबजियों के करीब 32,000 हेक्टर में बुआई की जाएगी क्रिशी विग्यानिकों का मानना है कि परदेश में इस बार उसस से ज्यादा बारिश होने के कारण रभी की फसलों को फायदा होगा आम तोर पर सर्दी का सीजन देरी से शूर होने पर रभी की परमुक नगडी फसल सरसो फलियां बनने के वस्ता में तेज सर्दी के कारंग जुलस जाती है लेकिन इस बार सर्दी जल शुरू होने से तेज सर्दी के अबदी लंबे समय तक नहीं चलेगी जिसमें नुमान लगाया जा रहा है कि ते उसर्दी के कारन इस बार सर्थो की फसल के कम जुलसने के आसार है जिस से हजारों किसानों को सीधे तूर पर फाईदा मिलेगा वही सीकर जिले की बात करें तो वहाँ पर सर्सों का उत्पादन 15 फीसद जादा होने का नुमान लगाया गया है किसानों की माने तो पिछले साल की तुल्ला में इस बार 25 करोड रुपे का उत्पादन बढ़ने की संभावना है किसानों की माने तो सीजन बारिश का उत्पादन ज्यादा रहता है उस दोरान पाला बढ़ने की संभावना कम रही है अच्छी बारिश सर्दी में भी साथ देती है जब सुखा रहता है तो पाला पढ़ता है और वहा घिती फसलों को भी नश्ट कर देता है इस बारिश का अंतिम दोर अच्छा रहा जो किसानों को बंपर उत्पादन करके देगा बड़ी बात ये भी है कि पलाव करने में इस बार चार की जगह तीन घंटे ही लगेंगे क्योंकि जमीन में नमी के चलते चार घंटे का काम तीन घंटे में हो जाएगा वही राजस्तान में अच्छी बारिश से खेतों में भी नमी बढ़ने के चलते इस बार रभी सीजन में बिजली की रिकोर्ड डिमांड रहने की संभावना भी जताई गई है यदि ऐसा होता है तो बिजली कंपनियों को किसानों के लिए बिजली का माकूल इंतजाम करना होगा लेकिन फिलाल कोईला संकट से जूज रही बिजली कंपनियों की चिंता बढ़ गई है जानकारों की माने तो अगले 15 दिनों में तैह हो जाएगा कि रभी के लिए किसानों को कितने ब्लोक में कितने कितने घंटे बिजली सप्लाई दी जाए माना तो ये भी जा रहा है कि परदेश में नुवंबर से फरवरी के बीच रभी सीजन को देखते हुए बिजली डिमांड 165,400 मेगावाट तक पहुन सकती है वहीं बिजली कंपनियों के माने तो रभी सीजन के दुरान उत्तर परदेश की बिजली वितरन कंपनियों से 1500 मेगावाट बिजली ब्रेकिंग प्रिक्रिया के तहत ली जाएगी नुवंबर से एगले साल फरवरी के बीच बिजली लेंगे वहीं बिजली खरीदने की बजाए बैंकिंग के रूप में भी यह ली जाएगी यारी जितनी बिजली लेंगे उतनी लोटानी होगी सुत्रों के मताबिक उर्जावी भाग ने उर्जावी कास निगम और तीनों विद्यूत वित्रन कंपरी को अलट रहने के संद्र निर्देश दे दिये हैं आपको बता दें कि राजस्तान में बरसो बाद अच्छी बारिश के चलते जमीन में नमी की मात्रा बढ़ गई है जिसके चलते रभी की फसल का बंपर उत्पादन होने का नुमान है अच्छी बात ये भी है कि बारिश के अंतिम दोर की जमा जम के चलते इस बार पाले की संभावना कम रहेगी परदेश के जिन जलों में प्री मोंसुन की अच्छी बारिश हुई वहां के किसानों को सबसे ज्यादा फायदा होगा प्रún आधिरए नजिस्पभी बारिश क BIGज़ा णरे के ला पाले कुछटा आए कि अच्त्बरणवा आए आए हुझा झालेके ले वहां पाले को मित द्राकश के ज्यादा है कि इसानों सबसे झाले की ए을 जाड़ होगा है कि अ़गले की इससानी ड़ी होगा है